हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं राजस्थान की प्रसिद्ध और पारंपरिक khoba roti की रेसिपी। ये अपने लुक और डिज़ाइन के कारण बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है राजस्थान में और इसके इस डिज़ाइन के कारण ही इसे khoba roti कहा जाता है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि khoba roti को घर पर आसानी से कैसे बनाएं। ये देखिए, आम रोटी से हटकर इस रोटी की डिज़ाइन कुछ इस तरह की होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं khoba roti. khoba roti बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बोल ले लिया है जिसके अंदर हम आटा गूँथेंगे। आप चाहें तो परात भी ले लें। सबसे पहले बोल के अंदर हमने दो कप गेहूं का आटा मिक्स कर दिया और उसके साथ ही एक कप मक्की का आटा भी डाल लेंगे। अगर आपके पास मक्की का आटा ना हो तो आप तीन कप गेहूं का आटा ले लें। अब इसके अंदर एक टीस्पून नमक मिला लेते हैं। उसके साथ ही हम यहाँ पर इसमें घी मिलाएंगे। घी हमने यहाँ पर दो टेबलस्पून इसमें डाल लिया है। आटा, नमक और घी को हाथ से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर हम एक टाइट सा डो बना लेंगे। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि आटा हमें नरम नहीं गूंथना है। जैसा हम रोटी के लिए आटा गूंथते हैं उससे थोड़ा सा टाइट हमें रखना है। तो इतने आटे के लिए हमने यहाँ पर एक कप पानी का इस्तेमाल किया है और पानी पूरा एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा कर कर ही डालेंगे ताकि ये आटा ढीला ना रहे। कई बार आटे की क्वालिटी पर डिपेंड करता है कि उसमें पानी कितना जाएगा। देखिए, कुछ इस तरह का टाइट आटा गूंथ कर हमने रख लिया और अब इस आटे को ढककर हम 10 मिनट के लिए साइड में रख लेते हैं। आटे को ढकते वक्त इसके ऊपर थोड़ा सा तेल या घी लगा लें ताकि आटा ऊपर से सूखे नहीं। राजस्थान में पारंपरिक khoba roti मिट्टी के तवे पे बनाई जाती है। मिट्टी का तवा कुछ इस तरह का होता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप मिट्टी के तवे पर ही khoba roti को बनाएं। अगर यह तवा अवेलेबल नहीं है तो आप नॉर्मल रोटी बनाने वाले तवे पर भी khoba roti बना सकते हैं। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि नॉर्मल तवे पर भी khoba roti kaise banaye. 10 मिनट के बाद हमारा आटा बिल्कुल तैयार है और हम इसकी अब khoba roti बनाएंगे। इतने आटे में हमने दो रोटियां बनाई है। तो इस आटे को पहले अच्छी तरह से मसल लें और फिर इसे दो भागों में डिवाइड कर लें। अब हम एक पेड़ा ले लेते हैं और इसकी रोटी बेल लेते हैं। यहाँ पर हम जो नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे साइज़ में थोड़ी सी हमें बड़ी बेलनी है और इसे थोड़ा मोटा ही रखना है। हमें यहाँ पर khoba roti को पतला नहीं बनाना है। khoba roti हमेशा मोटी होती है। तो जब भी आप घर पर khoba roti बनाएं तो इसे आम रोटी से थोड़ा सा साइज़ में बड़ा और मोटा बेलें।
राजस्थान में कई तरह की रोटियां बनाई जाती हैं, जैसे गेहूं की रोटी, बाजरे की रोटी, मक्की की रोटी, ज्वार की रोटी, बेजड़ की रोटी और khoba roti. इन सभी रोटियों का अपना ही एक अलग स्वाद होता है और अलग-अलग तरह की सब्जियों के साथ इन्हें खाया जाता है। आने वाले समय में हम सभी तरह-तरह की रोटियों की रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करेंगे। तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी हम नई नई रेसिपीज़ अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो ये देखिए, हमने बड़ी सी और मोटी रोटी बेल ली है और ध्यान रखें कि आप अपने तवे के साइज़ के हिसाब से ही रोटी को बेलें। साइड में हमने तवा गर्म होने के लिए भी रख लिया है और जब तवा गर्म हो जाएगा तो रोटी को हम सेकना स्टार्ट करेंगे। एक बार जब तवा गर्म हो जाएगा तो हम आंच को मीडियम कर लेंगे ताकि रोटी अच्छी तरह से सिक सके और जले नहीं। धीमी धीमी आंच पर हम रोटी को एक साइड से ब्राउन होने तक सेकेंगे। तो हमें यहाँ पर ध्यान रखना है कि सिर्फ नीचे से ही हमें अभी सेकना है। एक बार हम रोटी को चेक कर लेते हैं कि वो कितनी सिकी है। तो आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि ये थोड़ी-थोड़ी सिक चुकी है। तो इसे थोड़ा सा और सेक लेंगे और आंच को हम कम ही रखेंगे ताकि रोटी अंदर से भी सिक सके। नीचे से जब रोटी सिक जाएगी तो गैस बर्नर को हम एक बार के लिए ऑफ़ कर लेंगे और डिज़ाइन बनाना शुरू कर लेंगे। इस तरह से उंगलियों की हेल्प से हम इस पर डिज़ाइन बनाएंगे। क्योंकि रोटी अभी गर्म है तो डिज़ाइन बनाने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। तो आप चाहें तो रोटी को नीचे उतार कर फिर धीरे-धीरे डिज़ाइन बना लें। और अगर उंगलियों से आप नहीं बना सकते तो आप चिमटे की हेल्प से भी इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। तो देखा आपने हम किस तरह से उंगलियों से दबा दबा कर डिज़ाइन बना रहे हैं। khoba roti में इसी तरह से डिज़ाइन होती है और इसी कारण इसका नाम khoba roti है। ये देखिए, बाहर से लेकर अंदर तक पूरी रोटी के ऊपर हमें इसी तरह से डिज़ाइन बना लेनी है। क्योंकि रोटी गर्म है तो आप संभाल कर आराम से इस तरह से डिज़ाइन बना लें। तो ये देखिए, पूरी रोटी पर हमने डिज़ाइन बना ली है और अब हम इसे ऊपर से भी सेकेंगे। अब हम रोटी को ऊपर से सेकने के लिए तवे को बर्नर से हटा लेते हैं और गैस बर्नर के ऊपर एक ग्रिल रख लेंगे। आप कोई भी ग्रिल या जाली कुछ भी रख सकते हैं। अगर आप ये नहीं रखना चाहते हैं तो बाटी सेकने का जो तंदूर होता है, आप रोटी को ऊपर से उसमें भी सेक सकते हैं। तो हमने इस तरह के ग्रिल का इस्तेमाल कर लिया है। तो आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि हमने किस तरह से रोटी को ग्रिल के ऊपर रख लिया है और धीमी धीमी आंच पर हम इसे सेकेंगे। आप रोटी को अच्छी तरह से चेक करते जाएं और घुमा घुमा कर सेकते जाएं, क्योंकि आपको पूरा ध्यान रखना है कि रोटी जले नहीं।
और ये देखिए, इस तरह से किनारों किनारों से हम रोटी को सेकते जाएंगे, क्योंकि बीच में से तो रोटी अपने आप सिक ही जाएगी। ये देखिए, रोटी सेकते वक्त आप देख लें कि ऊपर से नीचे से चारों तरफ से जहाँ से भी रोटी आपको कच्ची लगे, आप बर्नर की साइड में उस रोटी को रखकर इस तरह से चारों तरफ से धीमी धीमी आंच पर सेक लें और ये भी ध्यान रखें कि रोटी जले नहीं। हमारी khoba roti बनकर तैयार है और इसे हम गैस बर्नर से हटा लेते हैं और एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इस गर्मा गर्म khoba roti के ऊपर अच्छी तरह से घी डाल लेंगे। घी डालने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। इस रोटी के हर कोने कोने पर आप इस तरह से घी डाल लें, तभी ये रोटी बहुत ही स्वाद लगेगी। तो ये लीजिए, गर्मा गर्म khoba roti बनकर तैयार है। इसे लहसुन की चटनी और मूंग की दाल के साथ ट्राई करें। तो अब जाने से पहले वीडियो को ढेर सारा लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की मज़ेदार रेसिपीज जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब जब नई नई रेसिपीज़ अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।